अब रोडमल नागर और दिग्विजय सिंह की फाइट में क्या स्थिति आप लोग वाकई में देख पा रहे हो, वही बताइएगा, क्योंकि 4 जून को नतीजे आ जाएंगे और फिर हम यहाँ के रिपोर्टर से कहेंगे कि इनके पास जाइए और पूछिए सवाल।
देखिए, दिग्विजय सिंह जी के चुनाव लड़ने से इनकी जमीन खिसक गई। कल के स्टेटमेंट, कल के स्टेटमेंट अमित शाह जी के स्पष्ट जाहिर कर रहे हैं, पुलिस को कह रहे हैं निकल जाइए बाहर, अपमानित कर रहे हैं अधिकारी जो सुरक्षा में लग रहे हैं उनके, हैं? लोगों को किस तरीके से एक अशोभनीय शब्दों का उपयोग किया उन्होंने, ये स्पष्ट हो गया। और ये जो मेरे दोस्त है, ये क्या है, ये दिग्विजय सिंह जी के बारे में जो अनर्गल बातें करते हैं ना, वो सिर्फ ये झूठ बोलते हैं। दिग्विजय सिंह जी इतने बड़े नर्मदा भक्त हैं, धार्मिक व्यक्ति हैं, साढ़े तीन हजार किलोमीटर की नर्मदा यात्रा की। अरे तुम लोग झूठे हो, राम मंदिर का, राम मंदिर का ताला हमने खोला है, राजीव गांधी जी ने खोला है राम मंदिर जी की भगवान
लेकिन प्राण प्रतिष्ठा में क्यों नहीं पहुंचे कांग्रेस के कार्यकर्ता, क्यों नहीं पहुंचे, ये तो आरोप लग रहा है ना।
पूजा चालू हमने की, पूजा चालू राजीव गांधी जी ने कराई। मंदिर में जाने का जो सवाल उठता है ना, उसमें भारतीय जनता पार्टी ने अपना इवेंट बना लिया। अरे जब देश का
तो आप इसको इवेंट की तरह देखिए ना, राजनीति की तरह देखिए, आस्था का केंद्र बनाइए इसको।
ये बार बार राम जी को क्यों लाते बीच में? राम जी तो हमारे भी है, हमारे आराध्य देव है, मर्यादा पुरुषोत्तम राम। राम जी को ये लाने की बात करते हैं। अरे राम जी हम
तो राम के मुद्दे में आप लोग एक हो जाते।
राम जी, राम जी को लेके, राम जी तो राम जी हमको लेके आए, लेकिन इनकी, इनकी जो झूठी बातें हैं, राम जी का मंदिर हमने भी मंदिर बनाए, ये जो बात करते हैं ना, ये सिर्फ मंदिरों के काम रोकने की बात करते हैं। हमारे यहाँ होड़ा वाली माता जी की मंदिर है, छह करोड़ तेईस लाख मैंने मंजूर कराया था, जब से सरकार गिरी उसका पैसा ही नहीं दिया इन्होंने। होड़ा माता इसके बाद।
ठीक है, हाँ बताइए क्यों इवेंट बनाया आप लोगों ने?
देखिए, इनकी पार्टी ये जो कह रहे हैं ना बीजेपी के लोग घबरा रहे हैं, मैं इनको स्पष्ट कर दूं, दिग्विजय सिंह जी ने पहले कहा कि हम 400 फार्म डलाएंगे, ईवीएम पे भरोसा नहीं है। कभी कहते हैं कि हमें राम मंदिर पर भरोसा नहीं है, निमंत्रण ठुकरा रहे हैं। देश की सेना पर भरोसा नहीं है, सर्जिकल स्ट्राइक का प्रमाण मांगते हैं। दिग्विजय सिंह जी को केवल एक इटली से आने वाली इंपोर्टेंट भाभी जी के अलावा किसी पे भरोसा नहीं है। मैं कहता हूं कि दिग्विजय सिंह जी भारत के लोगों पे भरोसा करो और राम लला पर भरोसा करो, तुम्हारा उद्धार हो जाएगा।
तो देखिए, राम पर भरोसा करो। और आपके कई कार्यकर्ता जो कांग्रेस से बीजेपी में गए, वो भी ये कहते हुए नजर आए कि राम मंदिर में जाने नहीं दिया गया इसलिए बीजेपी में चले गए। तो देखिए कितना नुकसान कांग्रेस पार्टी को नहीं हो गया, इसका टेंशन तो नहीं बढ़ रही। और दूसरी चीज, आप थोड़ा देर पहले अमित शाह की रैली का जिक्र कर रहे थे, तो मेरा सवाल आपसे एक और है, कि भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व लगातार चुनावी मैदान में नजर आ रहा है, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के अलग-अलग शहरों में पहुंच रहा, अलग-अलग लोकसभा सीटों में पहुंच रहा, लेकिन कांग्रेस की तरफ से देखने को क्यों नहीं मिल रहा? या तो आप लोग हार मान चुके हैं या तो आप लोग ओवर कॉन्फिडेंट है, बताइए क्या है दोनों में से?
कांग्रेस पार्टी चुनाव जीत रही है और कॉन्फिडेंस नहीं, जनता का समर्थन मिल रहा है, पूरा आशीर्वाद मिल रहा है।